आज मैं आपको हमारे latest launch LED TV 43 MX 750 के कुछ बहुती इनीक features के बारे में बताना चाहूँगा सब जब भी हम कोई LED TV purchase करें तो सबसे पहले दो चीदे देखें picture quality and sound quality then उसके बाद उसके बाद क्या unique features है वो तो सबसे पहले मैं आप से बाद करूँगा picture quality यह picture quality आप देखिए इसको हम बोलते हैं hexachroma drive अगर आप इसकी picture quality को किसी भी competition की दीवी के साथ compare करते हैं तो आपको straight away difference समझ में आएगा क्योंकि यहाँ पे जो color reproduction हो रहा है वो तीन color से हो रहा है red green blue बट hexachroma drive का benefit यह है कि इसमें तीन और color add हो जाते हैं sial magenta yellow इससे यह होता है कि यह one billion colors रिप्रेजेंट करता है रिप्रेजेंट करके आपको screen पर देता है यह हो गया हमारा hexachroma drive अब मैं आपको second thing बताऊंगा sound quality sound quality के लिए हमने इसमें built-in home theater दिया powered by Dolby Digital अब sir इसको मैं एक example के तोर से आपको बदाना चाहूंगा हम जब किसी theater में जाते हैं और जब हम movie देखने बठते हैं कि left से कोई बोल रहा है जब right से कोई बोलता है तो हमें right कावा दाता है exactly हमने वही quality Dolby Digital के थूरूप built-in home theater के थूरूप दिया हुआ है आप अगर अगर अपनी इस TV को अपने hall में install करते हैं और अगर आप इसमें कोई movie देख रहे हैं जैसे कि आप देख रहे हैं यह है Google TV अब Google TV का सबसे बड़ा benefit मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हमें हर काम remote से ही नहीं कर सकते हम voice assistant का भी हमको Google TV support देता है अब जैसे मैं voice assistant यूज करने जा रहा हूँ ले YouTube YouTube हमारे सामने open हो जाता है और YouTube के जो भी सबसे नए contents होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे तो यह voice assistant एक आपको बहुत अच्छा feature मिलता है अब second thing मैं अगर इसके home screen पर जाता हूँ तो आपको समझने आएगा इसका home screen एकदम अलग दिया हूँ रहा है इसका home screen को आप personalize कर सकते हो इसमें आप अपने wallpaper set कर सकते हो या फिर आपने जो भी OTT platforms के subscription लेके रखे हैं या जो सबसे ज्यादा use करते हो आप वो आप अपने सामने ही रख सकते हो ताकि यह easy to use हो जाए आपको जो भी use करना है आप सिर्फ single click पे उसको access कर सकते हैं उसको start कर सकते हैं